मीट करी यानी मीट का जो है, मीट जो मिल रहा है, चना घुगनी है दो रुपये प्लेट है, मक्खन टोस्ट एक रुपये है, विशेष थाल भोजन सत्रह रुपया का है, अंडा करी बारह रुपये प्रति प्लेट है। उसके अलावा पूरा मेन्यू हम आपको विजुअल में दिखा देंगे कि स्कूल में जो बच्चे बीमार हुए वो किन के बच्चे होंगे, वो गरीब के बच्चे होंगे। गरीब बच्चे के, गरीब घर के बच्चे ही सरकारी स्कूल में ज़्यादा पढ़ते हैं और ये एक डेटा भी है। प्रधानाध्यापक महोदय, क्या आप अपने बच्चे को प्राइवेट स्कूल में पढ़ाते हैं? हमको ये पूरी तरह से पता है। आपके बच्चे में अगर आपके बच्चे के खाने में टिफिन में जिसमें आप पिज्ज़ा बर्गर या जो कहा जाए तो कॉर्नफ्लेक्स वगैरह देते हैं, अगर उसमें छिपकली मिल जाए तो फिर आप ये कहिएगा क्या कि ये संयोग की बात है? गाजा है, लड्डू है, गुलाब जामुन है, निमकी है, छोटा निमकी है, जो है मीट कटलेट है दस रुपये से लेके छब्बीस छप्पन रुपये तक, सब्जी है, उसके अलावा आलू चाप है ढाई रुपये, फिर पनीर पकौड़ा है तीन रुपया, मतलब पनीर पकौड़ा तीन रुपया में मिल जा रहा है। सोचिए बिहार विधानसभा कैंटीन में प्याज पकौड़ा डेढ़ रुपया में मिल रहा है, सोचिए प्याज कितना महंगा है। सुपौल के छातापुर प्रखंड में मिड डे मील का जो खाना बनता है, यानी स्कूल में जो बच्चों को दाल भात चोखा मिलता है, उसके अलावा अलग अलग मेन्यू मिलता है, उसमें छिपकली जो है वो मरी हुई मिलती है। और इस पर जो है वहाँ के हेडमास्टर कहते हैं कि छोड़िए ये सब बात, ये तो संयोग हो जाता है, कीड़ा था छिपकली नहीं। चालीस बच्चे जो हैं वो बीमार हो गए हैं, उनका इलाज चल रहा है। प्राचार्य महोदय यानी प्रधानाध्यापक महोदय जो हैं और रसोईया पर लापरवाही का आरोप लगा रहे हैं। जिन बच्चियों का जो है, जिन बच्चियों की तबीयत बिगड़ी है उनका पीएचसी यानी कि जो प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र है वहां पर इलाज हो रहा है। अभी हम लोग जो है बिहार विधानसभा के प्रांगण में है यानी कैंपस में है। कितना मुस्कुराता हुआ जो है एक तरह से ये आपको भवन दिखेगा। उसके अलावा आगे अनुग्रह नारायण सिंह जी की मूर्ति दिखेगी और भारत का झंडा जो है बिहार विधानसभा पर दिख रहा है। प्राचार्य महोदय ने कहा कि ये तो संयोग है। अब सोचिए कि स्कूल में जो बच्चे बीमार हुए वो किन के बच्चे होंगे? वो गरीब के बच्चे होंगे। गरीब बच्चे के, गरीब घर के बच्चे ही सरकारी स्कूल में ज़्यादा पढ़ते हैं और ये एक डेटा भी है। और डेटा में ये भी कहा जाता है कि भाई जिनकी आर्थिक स्थिति खराब है वो अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में भेजते हैं। अब छिपकली मिल गया, छिपकली मिलने के बाद जो है प्राचार्य महोदय कहते हैं कि छोड़िए छोड़िए, ये एक संयोग का बात है। लेकिन अब हम लोग जो है बिहार विधानसभा आए हुए हैं और बिहार विधानसभा में जो है हम कहेंगे एक बार आप और कैंपस जो है वो दिखा दीजिए और हम इस प्रदेश के शिक्षा मंत्री, इस प्रदेश की सरकार से ये सवाल पूछना चाहते हैं कि इन गरीब बच्चों के खाने में मिड डे मील में छिपकली गिर जाना एक बड़ी बात क्यों नहीं है। आप बिहार के कैंटीन में आइए, यानी बिहार विधानसभा का जो कैंटीन है वहाँ पर आइए और वहाँ का हम मेन्यू जो है बड़ा मुश्किल से निकाल करके अंदर से हम लाए हैं। यहाँ पर अगर आप देखिएगा तो अलग-अलग डिश जो है यहाँ लगा हुआ है। गाजा है, लड्डू है, गुलाब जामुन है, निमकी है, छोटा निमकी है, जो है मीट कटलेट है दस रुपये से लेके छब्बीस छप्पन रुपये तक, सब्जी है, उसके अलावा आलू चाप है ढाई रुपये, फिर पनीर पकौड़ा है तीन रुपये, मतलब पनीर पकौड़ा तीन रुपया में मिल जा रहा है। सोचिए बिहार विधानसभा कैंटीन में प्याज पकौड़ा डेढ़ रुपया में मिल रहा है, सोचिए प्याज कितना महंगा है। उसके अलावा जो है खस्ता कचौड़ी हो गया आपका जो है तीन रुपया का हो गया। मीट करी जो है वो दस रुपये प्रति पीस है। मीट करी यानी मीट का जो है मीट जो मिल रहा है। चना घुगनी है दो रुपये प्लेट है, मक्खन टोस्ट एक रुपये है, विशेष थाल भोजन सत्रह रुपया का है, अंडा करी बारह रुपये प्रति प्लेट है। उसके अलावा पूरा मेन्यू हम आपको विजुअल में दिखा देंगे। हमारा बस ये मैसेज है, ये कहना चाहते हैं हम कि जिस बिहार विधानसभा में डेढ़ रुपया में पकौड़ा मिल रहा है पनीर का, प्याज का, बारह रुपया में अंडा चावल मिल रहा है, मीट मिल रहा है, सब ठीक है, लेकिन कम से कम जिन गरीब बच्चों को मिड डे मील में खाना मिलता है, एक तो वहाँ का चावल अगर आप देखिएगा तो उसकी क्वालिटी क्या रहती है, वो बस से बदतर रहती है। धीरे धीरे इसमें ज़रूर सुधार आया है, लेकिन इस पर कोई भी नेता जो है चुप रहते हैं, शिक्षा मंत्री चुप रहते हैं। लेकिन जब यही शिक्षा मंत्री इस बिहार विधानसभा में जब सदन चलता है, मुख्यमंत्री जी जब सदन में आते हैं, नेता नेता प्रतिपक्ष जब सदन में आते हैं या डिप्टी सीएम जब सदन में आते हैं, तो यहाँ पे उनको डेढ़ रुपये में पकौड़ा मिल जाता है, पनीर का तीन रुपये में पनीर का पकौड़ा, डेढ़ रुपये में प्याज का पकौड़ा, मटन करी मिल जाता है, उसके अलावा अंडा करी बारह रुपया मिल जाता है। लेकिन उन गरीब बच्चों को जो है कुछ नहीं मिल रहा है, और जो उनको मिल भी रहा है उसमें छिपकली मिल रहा है, और छिपकली मिल रहा है तो कहा जा रहा है कि एक संयोग की बात है। अब सोचिए कि बिहार के जो कैंटीन है वहाँ पर किसी मीट में, अंडा करी में छिपकली या अन्य चीज़ें क्यों नहीं मिलती हैं? क्योंकि यहाँ पर वीआईपी व्यवस्था है। गरीब लोगों को अगर आप प्याज पकौड़ी बाहर पटना में ठेला पर खाइएगा तो कम से कम अगर आपको मिलेगा तो पाँच रुपये एक पीस मिलेगा, लेकिन यहाँ आपको डेढ़ रुपये पीस बिहार विधानसभा में मिल रहा है। बिहार विधानसभा के अंदर कैंटीन से ये चार्ट हम आपको जो है निकाल करके लाए हैं। कहना इतना ही था कि इन नेताओं को इतना तो गौर रखना चाहिए कि जो मिड डे मील का आप खाना देते हैं वो पूरी तरह से जो है उसकी क्वालिटी की जांच हो, वो हानिकारक ना हो, इसका भी ख्याल रखें। अब सोचिए कि 40 बच्चे बीमार हो गए, 40 बच्चे के तो खानदान इसमें से कोई बिहार विधानसभा में आके डेढ़ रुपया का पकौड़ी तो खाएगा नहीं कैंटीन का, वो तो मिड डे मील का ही खाना खाएंगे क्योंकि ये गरीब हैं। लेकिन ये जो गरीबों वाली सरकार है, जो सामाजिक न्याय वाली सरकार है, जो कहती है कि हम गरीबों की सरकार हैं, वो सरकार जो है मिड डे मील में पर्याप्त व्यवस्था नहीं है। यही कारण आए दिन ऐसी खबर मिलता है कि कभी छिपकली मिल गया है, तो कभी जो है चावल सड़ा हुआ है, तो कभी ये है तो कभी वो है। ये खबर दिखाने का प्रारूप इतना ही है कि जो शिक्षा मंत्री हैं, जो इस सरकार के आला कमान हैं, उस इस मसले को ध्यान दीजिए। चालीस बच्चे कोई छोटा मोटा बच्चा नहीं होता है, छोटा मोटा संख्या नहीं होता है। दूसरा चीज़, जो वहाँ के प्रधानाध्यापक महोदय हैं, अगर आपके बच्चे के टिफिन में, हमें पता है प्रधानाध्यापक महोदय क्या आप अपने बच्चे को प्राइवेट स्कूल में पढ़ाते हैं, हमको ये पूरी तरह से पता है। आपके बच्चे में अगर आपके बच्चे के खाने में टिफिन में जिसमें आप पिज्ज़ा बर्गर या जो कहा जाए तो कॉर्नफ्लेक्स वगैरह देते हैं, अगर उसमें छिपकली मिल जाए तो फिर आप ये कहिएगा क्या कि ये संयोग की बात है? तो कृपया आपको जो पद मिला है उसका सही से आप धारण करें और आगे से ध्यान रखें, दोबारा ये घटना ना हो। फिलहाल आप Janta Junction देखें।